सबसे पहले जानते हैं कि होलाष्टक का पर्व आखिर क्या है। देखिए, होली के आठ दिन पूर्व से होलाष्टक मनाया जाता है। होली के आठ दिन पहले से होलाष्टक का पर्व मनाते हैं। इसकी शुरुआत होली के आठ दिन पहले हो जाती है और इसी आठ दिन पहले वाले समय को होलाष्टक कहा जाता है। इस काल का, इस समय का विशेष महत्व है और इसी में होली की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। चूंकि होली का पर्व एक बहुत बड़ा पर्व है, अगर हम भारतीय जनमानस की बात करें तो तीन पर्व हमारे यहाँ सबसे बड़े पर्व हैं, होली, दीपावली और दशहरा। तो होली के विशेष तैयारियां होती हैं, अलग-अलग तरह के पूजा पाठ होते हैं, अलग-अलग तरह की व्यवस्थाएं की जाती हैं और ये व्यवस्थाएं, ये तैयारियां होलाष्टक में आमतौर पर शुरू हो जाती हैं। ऐसा माना जाता है कि होलाष्टक की शुरुआत वाले दिन भगवान शिव ने कामदेव को भस्म कर दिया था। एक कथा आती है कि भगवान शिव समाधि में लीन थे और उनका जगना बहुत जरूरी था ताकि उनका विवाह पार्वती के साथ हो। उसके बाद देवसेना को, देवसेनापति कार्तिकेय का जन्म हो और कार्तिकेय एक राक्षस का वध करें। लेकिन भगवान शिव चूंकि समाधि में लीन थे और समाधि नहीं खुल रही थी, इसलिए कामदेव ने उनके ऊपर अपने पांच बाण चलाए। अंततः भगवान शिव ने नेत्र तो खोले, लेकिन उनका तीसरा नेत्र खुला और कामदेव भस्म हो गए। होलाष्टक का जो समय होता है, इस काल में, इस समय में हर दिन अलग-अलग ग्रह अपने उग्र रूप में होते हैं, अपने फायरी रूप में होते हैं, इसलिए इसमें शुभ कार्य नहीं किए जाते। चूंकि ये उग्रता का समय है, ये निगेटिव समय होता है, इसलिए ऐसा मानते हैं कि अगर इसमें शुभ कार्य करेंगे तो उसके परिणाम हम सबके लिए सुंदर नहीं होंगे, हम सबके लिए अच्छे नहीं होंगे, इसलिए जहां तक संभव होता है इसमें शुभ कार्य नहीं किए जाते। होलाष्टक में शुभ कार्य तो नहीं करते, लेकिन अगर किसी बच्चे का जन्म हुआ है और उससे जुड़ा हुआ कोई शुभ कार्य करना जरूरी है, जैसे मान लिया किसी बच्चे का जन्म हुआ, उसकी छठी होलाष्टक में पड़ रही है, तो छठी मनाई जाएगी, छठी को रोका नहीं जाएगा। इसी तरह से अगर किसी की मृत्यु हुई है और उसके लिए कोई हवन होना है, कोई शांति पाठ होना है, वो अगर होलाष्टक में पड़ता है तो उसे भी नहीं रोका जाएगा। यानी किसी के जन्म से जुड़े हुए कार्य को और मृत्यु से जुड़े हुए कार्य को होलाष्टक में नहीं रोका जाता। बाकी सारे जो शुभ कार्य हैं वो होलाष्टक में नहीं किए जाते।
अब ये जानते हैं कि होलाष्टक के पर्व का वैज्ञानिक आधार क्या है। होलाष्टक जो मनाते हैं कि इसमें शुभ कार्य नहीं करेंगे, मंगल कार्य नहीं करेंगे, इसके पीछे का साइंस क्या है, इसके पीछे का विज्ञान क्या है? देखिए, मौसम के परिवर्तन की वजह से इस समय अगर आप देखें तो ज़्यादा लोगों को डिप्रेशन फील होता है, अच्छा नहीं लगता, मन अशांत है, सर में भारीपन है, मन उदास है, मन बड़ा चंचल है, काम करने का मन नहीं हो रहा है, आलस्य आ रहा है, नींद आ रही है, तो मन बड़ा उदास, अशांत, चंचल सा रहता है। इसीलिए अशांत मन से किए गए कार्यों की वजह से इन कार्यों के परिणाम शुभ नहीं होते हैं या शुभ नहीं हो सकते हैं। इस समय मन को आनंदित करने वाले जो कार्य हैं उनको करना ज्यादा बेहतर होता है, यानी जिससे मन में प्रसन्नता आए। आप देखिए, ब्रज में जो होली है वो होली के पहले ही शुरू हो जाती है। वहां तमाम तरह के होली के कार्यक्रम होलाष्टक में शुरू हो जाते हैं ताकि मन प्रसन्न हो सके। और सामान्य परंपरा में देखिए, जैसे ही होलाष्टक समाप्त होता है, रंग खेल कर हम आनंद में डूबने का प्रयास करते हैं। हम रंग खेलते हैं और आनंद में डूबने का प्रयास करते हैं जैसे ही होली आती है, ताकि जो मन की उदासी है, मन की बेचैनी है, मन की चिंताएं हैं, वो चिंताएं, वो उदासी, वो बेचैनी दूर हो सके। अब ये जानते हैं कि होलाष्टक में आखिर करते क्या हैं। देखिए, होलाष्टक के दिनों में ही संवत और होलिका की प्रतीक लकड़ी या डंडे को गाड़ा जाता है। होली में क्या होता है कि हम पिछले साल को, पिछले संवत को जला देते हैं, या होलिका प्रहलाद की जो कथा है उसमें हम होलिका को जलाते हैं और उसके प्रतीक के रूप में एक लकड़ी या एक डंडा जमीन में गाड़ा जाता है और होली खेलने वाली होली के एक दिन पहले उसको चारों तरफ से लकड़ियां आदि लगा करके जला दिया जाता है। इस समय में अलग-अलग दिन अलग-अलग चीजों से होली खेलते हैं। होलाष्टक में कभी मिट्टी से होली होती है, कभी फूलों की होली होती है, कभी लड्डू की होली होती है, कभी लठमार होली होती है। अलग-अलग चीजों से इस समय में अलग-अलग तरह की होली खेली जाती है। और पूरे समय में जो होलाष्टक का पूरा पर्व है, जो होलाष्टक का आठ दिन का मौका होता है, इस आठ दिन के मौके में या तो भगवान शिव की पूजा करते हैं या तो भगवान कृष्ण की उपासना करते हैं, और वो बहुत ज़्यादा शुभ होता है, बहुत ज़्यादा मंगलकारी माना जाता है।
होलाष्टक में प्रेम और आनंद के लिए अगर आप प्रार्थना करते हैं, अगर आप पूजा उपासना करते हैं, अगर आप प्रयास करते हैं, तो ऐसे सारे प्रयास आपके सफल होते हैं, ऐसे सारे प्रयास आपके रास्ते पर चले आते हैं अगर आप होलाष्टक में करते हैं तो। अब ये जानते हैं कि होलाष्टक के अपवाद क्या हैं, कौन से शुभ कार्य होलाष्टक में कर सकते हैं, कौन से शुभ कार्य होलाष्टक में करना अच्छा होता है। देखिए, लोक मान्यता कहती है कि कुछ तीर्थ स्थान जैसे शतरुद्रा, विपाशा, इरावती और पुष्कर सरोवर के अलावा बाकी सब जगहों पर होलाष्टक का अशुभ प्रभाव नहीं होता। शतरुद्रा, विपाशा, इरावती और पुष्कर सरोवर के अलावा जो बाकी जगहें हैं भारतवर्ष की, वहां पर होलाष्टक का अशुभ प्रभाव नहीं होता। कुछ पंचांग या कुछ शास्त्र ये भी कहते हैं कि पंजाब और उत्तर भारत के अलावा अन्य जगहों पर होलाष्टक का प्रभाव नहीं होता। यानी दक्षिण भारत में, पूर्वी भारत में, पश्चिमी भारत में होलाष्टक का कोई अशुभ प्रभाव नहीं होता और वहां पर होलाष्टक के नियमों को मानने की जरूरत भी नहीं होती है। लेकिन जो नॉर्थ इंडिया है, उत्तर भारत है या पंजाब है, वहां पर होलाष्टक का परफेक्ट प्रभाव, परफेक्ट असर माना जाता है। जन्म और मृत्यु के पश्चात के जो काम हैं वो निश्चित होते हैं, अतः वो काम किए जा सकते हैं। किसी बच्चे का जन्म हुआ, अब जन्म तो देखिए आपके हाथ में है नहीं, किसी बच्चे का जन्म हुआ और जन्म के बाद उसका कोई शुभ कार्य है जो छः दिन पे आठ दिन पे होना है, अगर वो होलाष्टक में पड़ रहा है तो उसे रोका नहीं जाएगा, वो काम किया जाएगा, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। या किसी की मृत्यु हो गई, आपको श्राद्ध करना है, हवन करना है, कोई पूजा विधान करना है, निर्धनों को भोजन कराना है, तो ऐसी दशा में भी आप होलाष्टक से परेशान मत होइए, ये काम भी होलाष्टक में किया जा सकता है। कुल मिला जुला के जो होलाष्टक का मामला है, इसमें तीन काम नहीं करने चाहिए। विवाह नहीं कर सकते होलाष्टक में, विवाह से जुड़े हुए काम जैसे गोद भराई है, वरीक्षा है, ये सब काम आप होलाष्टक में नहीं कर सकते। दूसरा, अगर आप घर का निर्माण करवाना चाहते हैं, नींव भरवाना चाहते हैं, तो ये काम भी आप होलाष्टक में नहीं कर सकते। ये काम भी होलाष्टक में करना बहुत अच्छा नहीं होगा, बहुत शुभ नहीं होगा।
तो शादी नहीं कर सकते, गृह निर्माण का कार्य नहीं कर सकते। अगर कोई नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, अगर कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, तो वो काम भी होलाष्टक में ना करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। होली के अगले दिन जो खेलने वाली होली होती है उसके अगले दिन से आप कोई भी नया और शुभ कार्य कर सकते हैं, विवाह कर सकते हैं, मंगल कार्य कर सकते हैं, नींव भरवा सकते हैं, लेकिन वो खेलने वाली होली के अगले दिन से कर सकते हैं, उसके पहले नहीं कर सकते। तो होलाष्टक में ये ध्यान रखना होगा कि कौन से कार्य करने हैं, कौन से कार्य नहीं करने हैं। उन नियमों को मान करके अगर आप कार्य करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा।